हेलो गड़ीज वेलकम बैक टो अवर चैनल आज बात करेंगे सीवियर फायर मिलेड वन थाउजन आर एसपी एडिशन 2015 मोडल आप लोग देख सकते हो क्या कंडिशन है बाइक की अभी फोड़ी सी मैसियो रखे बाइक अब इसको हम लोग क्लीन करने वाले हैं पूरा अच्छे तरीके से अपने केर एंचाइन पे छाइक गलीन करोंगे साहिए हैं और दो जैंगे मैसे जड़ आर तक का हम लोग जोगरें पूरा खेके से वोगरें आर आर यार खेकान प्रदाए वाले भी तर एब इस और उदान के अपने को हम आईखेता हैं आर बाइक आ चुकी है उपर अब इसको पेडोक स्टेंड पे लगा देते हैं अब स्टार्ट करते हैं बाइक को वोश करना तो सबसे पहले हम लोग इस पर पानी मारेंगे थोड़ा सा प्रेशर से मारेंगे ज्यादा प्रेशर नहीं रखेंगे ताकि जितने में मिट्टी है वह सब बहार आ जाए और बाइक को कुछ नुक्सान मिनाओं के पानी दो मार दिया पूरी पे अब इसके उपर करेंगे फोम वोश कामझ मिनाओं के रिचल राएक हो इस प्रेशर नहीं पर वोड़ा से लिऻने लिए यहाँ पर वोड़ा के जितने उठकिंशे में में अभी आएपरा क्राफ़ा जब दो में हम उब मुड़ा हो बहार चाईबवाश इज के जितने हैं जितने को एम पराईबा प्राएक एम अगले स्टेप में हम लोग इस बाइक को अब साफ करेंगे बिल्कुल मिनरल वोटर से क्योंकि पानी जो हम लोग यूज कर रहे हैं अभी उसमें बहुत होती है जो भी सप्लाइ का पानी रहता है वही हम लोग यूज कर रहे हैं तो अब इसको बिल्कुल साफ पानी के साफ इन दे सेंस मिनरल वोटर इसके बाद यहाँ पर हमारी स्टीम वोश हीट हो रही है और इसके बाद हम लोग मारेंगे बाइक के उपर स्टीम यह इसका टेंपरेचर हो चुगा है 172, 173 और यह 220 तक जब पहुच जाएगा हम इसको स्टार्ट करेंगे स्टीम वोश हो चुके है अब बाइक पर शाइन देख सकते हो बिल्कुल ही अलग शाइन करने लगी है बाइक अब स्टीम लगने के बाद देख सकते हो आप लोग अभी टाइम काफी जादा हो चुका है रात के साड़े ग्यारा हो चुके हैं सो अभी हम लोग इसको इसी कंडिशन में छोड़ रहे हैं स्टीम वोश करने के बाद सुबह इसके उपर हम लोग पॉलिशिंग का काम स्टार्ट करेंगे तो आप लोगों से मिलता हूँ सुबह गुड मॉर्निंग गाइज सो दिस इस नेक्स टे एंड रात को हम लोगों ने इस बाइक को स्टीम वोश वगरा कर दिया था बट इस पर कोई भी पॉलिशिंग वगरा नहीं की थी स्टीम वोश के बाद क्या होता है सर्फेस जो होता है वो थोड़ा सा रॉफ हो जाता है बिकोज वो उपर से जितने भी चिकनाट और जो भी पार्टिकल्स रहते हैं पेंट के उपर सब कुछ हटा देती है इसलिए अब इसके उपर हम लोग लगाएंगे पॉलिश ताकि पेंट सर्फेस जो है वो स्मूथ हो जाए फिर दुबारह से एंड उसकी जो ग्लोस है वो वापस आ जाए हम लोग यूज करने वाले अपनी ये सिक्रेट फॉलिश जो कि मैंने थार पे लगाई थी थार वाली वीडियो अगर आप लोगों ने निदे किये तो जाके एक बर चेक करो लिंक आ रहा होगा अब लगाने वाले हम लोग इसके उपर टायर की फॉलिश तो देख सकते हैं अब लोग कैसा ग्लोस हा रहा है टायर पॉलिश लगने के बाद ग्राइज अब हो चुका है बाइक में पूरा काम कंप्लीट एंड आप लोग देख लो क्या कंडिशन है बाइक की पूरी बाइक एक एक पार्ट साइन कर रहा है यह देखो कैसे लगी आप लोगों को वीडियो कमेंट करके जरूर बताना इस वीडियो को करते हैं यही पे एंड और मिलता हूँ आप लोगों से ऐसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बाइ भाइ बाइ